हाय दोस्तों, फिर से cook with banaja में आप सब लोग को स्वागत है। तो देखिए आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही चटपटा सा यमी सा एक चटनी जो बहुत ही झटपट बन जाता है। और देखिए इसको आज हम बनाएंगे wood apple से। इंग्लिश का नाम इसका wood apple है और बहुत जगह इसको बहुत सारे नाम दिए रखे हैं। तो हमारे यहाँ इसको कैथा बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा। तो ये बाहर से बहुत ही हार्ड है, बिल्कुल बिल्कुल नारियल की तरह, और अंदर बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही चटपटा। तो देखिए इसको आज हम तोड़ लेते हैं और ये बहुत ही विटामिन से भरपूर होता है, विटामिन सी तो इसमें भरपूर है। तो देखिए इसको हम तोड़ लेते हैं। इस तरह से पटकने से बहुत आसानी से ये तोड़ जाता है। तो इसका सारा पल्प हम निकाल लेते हैं। ये बहुत अच्छी तरह से पका हुआ है इसलिए ये आसानी से टूट गया। अगर ये ज़रा सा भी मतलब कच्चा होता तो इतना आसानी से नहीं तोड़ता, लेकिन ये बहुत अच्छी तरह से पका हुआ है। और देखिए ये इसका पल्प निकालने से ये बिल्कुल साफ होके निकल आ रहा है, तो इसका मतलब ये बहुत अच्छी तरह से पका हुआ है। और इसका अंदर का सारा पल्प हम निकाल लेते हैं और इसके जो छोटे छोटे बीज भी होते हैं उसको भी खाते हैं साथ में। तो देखिए हमने सारा पल्प इसका निकाल लिया है, बहुत अच्छी तरह से ये साफ हो चुका है। और इसमें हम डाल देंगे 2 सूखा लाल मिर्च और आधा चम्मच जितना नमक डालेंगे और डालेंगे आधा चम्मच जितना काला नमक, थोड़ा सा चटपटा करने के लिए। और यहीं पर हम डालेंगे जीरा, वो भी मतलब 1/4 चम्मच डालेंगे। और इसमें थोड़ा सा ही चुटकी भर हम डालेंगे हींग। और यहीं पर आप जितना मीठा खाना पसंद करते हो उतना ही डालिए। मैं यहीं पर 3 चम्मच डाल रही हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड को इतना मीठा पसंद नहीं है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा कम डाल रही हूँ। तो इसको कोई पानी वानी कुछ नहीं डालेंगे, बस इस तरह से इसको हम पीस लेंगे। थोड़ा सा बीच बीच में हम चला लेंगे और इसको पीस लेंगे। ये बहुत आसानी से पीस भी जाता है। अगर आप चाहते हो सिलबट्टे में पीसना तो वो भी पीस सकते हो, लेकिन बचपन से हम लोग खाते आए हैं सिलबट्टे में पिसा हुआ, मुझे भी बहुत पसंद आता है और मेरे पापा का बहुत फेवरेट था ये। तो देखिए हमारा झटपट से इसका चटनी बनके तैयार हो गया। आप इसको सब्जी के साथ भी खा सकते हो, रोटी के साथ भी खा सकते हो, मतलब दाल चावल के साथ भी खा सकते हो। ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए आपको ये जो चटनी का रेसिपी अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए हमारा यम्मी सा चटपटा चटनी बनके तैयार हो गया।
जो खाने के लिए बहुत ही बढ़िया लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस मौसम में, विंटर के मौसम में। तो thank you for watching, फिर मिलूंगी न्यू वीडियो के साथ।